जय हिंद दोस्तों, Rakshit khanna के इस चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको तीन महत्वपूर्ण जानकारियां दूंगा, बल्कि आपको तीन महत्वपूर्ण लेटर समझाऊंगा, जिसके बेस पर आपको पता लगेगा कि आपको नुकसान हो रहा है या फिर फायदा हो रहा है और क्या दीन दुनिया में चल रहा है। दोस्तों, सबसे पहली जानकारी मैं आपको दूंगा नोशनल इंक्रीमेंट पे। जी हां दोस्तों, defence पेंशनर ने नोशनल इंक्रीमेंट लेने के लिए अपने रिकॉर्ड से, PAOR से कार्रवाई करना शुरू कर दिया है। और दोस्तों, रिकॉर्ड की तरफ से लेटर भी आया है नोशनल इंक्रीमेंट पे। तो क्या आपको नोशनल इंक्रीमेंट मिलेगा, इसकी जानकारी मैं आपको आगे दूंगा। दूसरी जानकारी मैं आपको दूंगा, रिकॉर्ड की तरफ से एक लीगल नोटिस आया है। जी हां दोस्तों, एक लीगल नोटिस आया है डिसेबिलिटी pension पे, सर्विस एलिमेंट पे। तो क्या है ये लीगल नोटिस, इसकी जानकारी मैं आपको आगे दूंगा। तीसरी जानकारी मैं आपको दूंगा एंट्री लेवल पे के arrear पे। जी हां दोस्तों, एक पेंशनर ने कार्रवाई करी थी एंट्री लेवल पे के arrear के लिए, लेकिन रिकॉर्ड ने, PAOR ने कहा कि जो आपकी पहले बेसिक सेट करी गई वो बिल्कुल सही फिक्स करी गई, इसलिए आपको एंट्री लेवल पे का arrear नहीं मिलेगा। रिकॉर्ड PAOR आपको गुमराह कर रहा है, वो देना नहीं चाहता, ये मैं कह रहा हूं। कैसे मिलेगा आपको, क्या कार्रवाई करनी है, इसकी जानकारी मैं आपको आगे दूंगा। तो दोस्तों, ये तीनों जानकारियां आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है, इसलिए इस वीडियो को आप शुरू से लेकर आखिरी तक देखेगा और अपने ग्रुप में भी शेयर कर दीजिएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी अपील कर रहा हूं, अगर आप पहली बार मेरा चैनल देख रहे हैं या फिर ये वीडियो देख रहे हैं तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, जिसका नाम है Rakshit khanna, क्योंकि ऐसी जानकारियां अक्सर आपको मिलती रहती हैं इस चैनल के माध्यम से और pension से जुड़ी जो प्रॉब्लम आती है उसका भी सोल्यूशन किया जाता है बीच बीच में। चलते हैं दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। सबसे पहला लेटर है grant of notional increment to the central government employee retiring from service 30 जून या फिर 31 दिसंबर। दोस्तों, एक पेंशनर थे जिन्होंने सीपी ग्राम के थ्रू शिकायत डाली कि मुझे नोशनल इंक्रीमेंट मिलना चाहिए, मैं या तो 30 जून में रिटायर हुआ हूं, मुझे जुलाई का इंक्रीमेंट दिया जाए, या फिर मैं दिसंबर में रिटायर हुआ हूं, मुझे जनवरी का इंक्रीमेंट दिया जाए। दोस्तों, ये लेटर है 16 मई 2024 का। तो दोस्तों, रिकॉर्ड ने यहां पे कंफ्यूजन क्रिएट कर दिया। रिकॉर्ड यहां पे पूछ रहा है PAOR से कि हमें नोशनल इंक्रीमेंट देना चाहिए या फिर नहीं देना चाहिए। दोस्तों, रिकॉर्ड ने इसमें दो लेटर अटैच करे, बल्कि दो ऑर्डर हैं। एक तो सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है जो पहले आया था, जिसमें कहा गया था कि पेंशनर को नोशनल इंक्रीमेंट दिया जाना चाहिए। फिर दोस्तों, एक लेटर अटैच करा सीएजी का, controller and auditor general of India का, जो आया था 18 जनवरी 2024 का, जिसमें कहा गया था कि 11 अप्रैल 2023 के बाद जो pension आएंगे उनको नोशनल इंक्रीमेंट दिया जाएगा। तो दोस्तों, रिकॉर्ड यहां पे पूछ रहा है कि इन दोनों ऑर्डर के आधार पर, यानी एक कोर्ट का ऑर्डर सुप्रीम कोर्ट का और दूसरा सीएजी का ऑर्डर, इन दोनों लेटरों के आधार पे क्या पेंशनर को नोशनल इंक्रीमेंट देना चाहिए या नहीं देना चाहिए। दोस्तों, ये पूछ रहा है PAOR को, और अभी इस पर क्या कार्रवाई चल रही है, क्या नोशनल इंक्रीमेंट दिया जा रहा है पेंशनर को PAOR की तरफ से? दोस्तों ये यहाँ पे रिकॉर्ड पूछ रहा है PAOR से। अब दोस्तों देखने की ये बात है कि PAOR इसका क्या रिप्लाई देता है, क्या वो अथॉरिटी देता है पेंशनर को नोशनल इंक्रीमेंट देने के लिए? वो क्या देगा दोस्तों पेंशनर को, ये देखने वाली बात है। और रिकॉर्ड के बेस पर क्या नोशनल इंक्रीमेंट मिल पाएगा? दोस्तों अभी उन्हीं पेंशनर को नोशनल इंक्रीमेंट मिल रहा है जिन्होंने कोर्ट केस किया हुआ है और जो जीत गए हैं नोशनल इंक्रीमेंट पे, तभी उनको मिल रहा है। खाली अगर आप सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर दिखाते हो कि इसके बेस पर हमें नोशनल इंक्रीमेंट दे दो, तब आपको नहीं मिलेगा। ये सिर्फ एक रेफरेंस के पर्पज से है, आप इसे दिखा सकते हो या बता सकते हो, लेकिन इसके बेस पर आपको नोशनल इंक्रीमेंट नहीं मिल पाएगा। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि अभी हर एक पेंशनर के लिए डीओपीटी की तरफ से कोई ऑर्डर नहीं निकला है, तो PAOR भी शायद यही जवाब दे। जी हाँ दोस्तों, और दोस्तों जो इन्होंने सीएजी का हवाला दिया, जो सीएजी का जो लेटर था उसका हवाला दिया, दोस्तों इस केस में सीएजी का ऑर्डर एप्लीकेबल नहीं होगा, क्योंकि दोस्तों सीएजी का जो ऑर्डर है, जो ये ऑर्डर आया था controller auditor general of India का, ये हर एक पेंशनर पे लागू नहीं होता, defence पेंशनर पे लागू नहीं होता। तो रिकॉर्ड को पता ही नहीं है कि किस चीज का हवाला देना है, किस चीज का हवाला नहीं देना। सुप्रीम कोर्ट का हवाला दिया उसके ऑर्डर का, ये ठीक है, लेकिन सीएजी का जो उन्होंने हवाला दिया ये गलत है, क्योंकि इस ऑर्डर में यही लिखा है कि जो 11 अप्रैल 2023 के बाद pension आएंगे सिर्फ उन्हीं को नोशनल इंक्रीमेंट मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पे ये वाला जो लेटर है ये यहीं पे कैंसिल होता है, तो रिकॉर्ड को इस तरीके की गलती नहीं करनी चाहिए। बाकी देखेंगे कि PAOR क्या जवाब देता है नोशनल इंक्रीमेंट के मामले में। चलते हैं दोस्तों अगली जानकारी की तरफ। फिर दोस्तों ये है लीगल नोटिस, एक लेटर है काफी महत्वपूर्ण डिसेबिलिटी pension पे। दोस्तों एक पेंशनर थे डीएससी के, जिनकी डेथ बहुत पहले हो गई थी, उनकी जो सर्विस थी टोटल वो थी 10 साल 25 दिन, लेकिन डेथ के बाद से वाइफ को, स्पाउस को यहाँ पे pension नहीं दी जा रही। वो इसलिए क्योंकि डीएससी का रिकॉर्ड यहाँ पे बोल रहा है कि पेंशनर की जो सर्विस थी वो सिर्फ 10 साल 25 दिन थी, 15 साल सर्विस नहीं थी जितनी pension लेने के लिए होनी चाहिए थी। लेकिन दोस्तों इस रूल के अंतर्गत कई ऐसे डीएससी के पेंशनर हैं जिनकी वाइफ को, स्पाउस को सर्विस एलिमेंट यानी pension नहीं दी जा रही। डिसेबिलिटी एलिमेंट तो नहीं मिलेगा, लेकिन सर्विस एलिमेंट नहीं दी जा रही। क्यों नहीं दी जा रही दोस्तों? इस वजह से क्योंकि उनके 15 साल कंप्लीट नहीं थे पेंशनर के। दोस्तों ये गलत है। जो इनवैलिड आउट पेंशनर है, जिनकी मेडिकल कैटेगरी है, तो जब तक पेंशनर जीवित है जब तक उनको टोटल डिसेबिलिटी pension मिलती थी, यानी सर्विस एलिमेंट मिला के और डिसेबिलिटी एलिमेंट मिला के, दोनों मिला के। लेकिन जहां पेंशनर की डेथ हो गई तो फिर वाइफ को, स्पाउस को pension तो दी जानी चाहिए थी, भले ही डिसेबिलिटी नहीं मिलेगी लेकिन pension जरूर मिलेगी। तो दोस्तों ये केस देखेंगे कि इस केस में क्या होता है। वैसे कोर्ट की तरफ से कुछ करना पड़ेगा, हो सकता है कि कोर्ट केस करना पड़े, तो इस बेस पर वाइफ को, स्पाउस को pension तो जरूर दी जा सकेगी, क्योंकि दोस्तों इनका केस इनवैलिड आउट का है। पंद्रह साल से भले क्वालिफाइंग सर्विस कम है, लेकिन pension तो जरूर मिलनी चाहिए, क्योंकि ये मेडिकल बैकग्राउंड पे वो आए थे। चलते हैं दोस्तों अगली जानकारी की तरफ। फिर दोस्तों ये लेटर है एंट्री लेवल पेपर। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले पेंशनर ने कार्रवाई करी सीपी ग्राम के थ्रू, रिकॉर्ड को लेटर लिखा कि मैं एलिजिबल हूं एंट्री लेवल पे का Arrear लेने के लिए। एक एक दो हजार छह को मैं सिपाही था, मेरी बेसिक 6460 से कम में फिक्स हुई थी। इसी के साथ दोस्तों इन्होंने एक लेटर लिखा था। तो दोस्तों यहां पे रिकॉर्ड ने लेटर लिखा कि पेंशनर ने एंट्री लेवल पे का Arrear लेने के लिए हमारे पास शिकायत डाली और इन्होंने पूरा केस उठा के भेजा PAOR को। लेकिन दोस्तों PAOR की तरफ से जवाब आया, लेखा परीक्षा करने के पश्चात यह पाया गया है कि अटेस्टेशन दिनांक 25/3/2006 होने के कारण बेसिक पे 6460 और ग्रेड पे 2000 होगा, जो नियमानुसार सही है, और तथा डॉल्फिन सिस्टम में मिलान कर लिया गया। PAOR ने यहां पे ऑडिट करा और यह पाया कि जो आपकी बेसिक है एक एक दो हजार छह को वो 6460 है, यानी बिल्कुल ठीक है, और जो ग्रेड पे है वो 2000 है, यानी बिल्कुल ठीक है। तो इस बेस पर आपको एंट्री लेवल पे का Arrear नहीं मिल सकता। इन्होंने ऑडिट किया, डॉल्फिन सिस्टम में देखा, चेक किया, सब कुछ किया और इन्होंने पाया कि आपको एंट्री लेवल पे का Arrear नहीं मिलेगा। लेकिन दोस्तों जब मैंने इनकी क्वार्टरली स्टेटमेंट देखी तो मैंने पाया एक एक दो हजार छह को इनकी बेसिक थी 6250, यानी 6460 से कम में थी, 6460 से कम थी, सिर्फ 6250 था। तो इस बेस पर इनको एंट्री लेवल पे का Arrear मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, अब दोस्तों मैं इनको कुछ लेटर प्रोवाइड कराऊंगा जिसके बेस पर इनको एंट्री लेवल पे का Arrear मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों ये जो पेंशनर है ये हमारे थ्रू कार्रवाई करेंगे, हमारे थ्रू कार्रवाई करेंगे जिसके बेस पर इनको एंट्री लेवल पे का Arrear मिलेगा। और दोस्तों हम इनसे एक और जवाब पूछेंगे PAOR से कि आप किस बेस पर कह रहे हो कि एक एक दो हजार छह को उनकी बेसिक 6460 थी। आप हमें वो शीट दिखाइए, आप हमें वो स्टेटमेंट भेजिए जिसके बेस पर आप कह रहे हो कि एक एक दो हजार छह को 6460 था। क्वार्टरली स्टेटमेंट के अनुसार, जो पेंशनर की क्वार्टरली स्टेटमेंट है उसके अनुसार पेंशनर की 6250 है, यानी 6460 से कम में फिक्स किया है, तो इसके बेस पर Arrear मिलना चाहिए। तो हम कार्रवाई करेंगे। फिर देखते हैं दोस्तों आगे क्या जवाब देता है PAOR। तो दोस्तों कई बार इस तरीके से आपको कई बार मूर्ख बनाया जाता है PAOR की तरफ से, रिकॉर्ड की तरफ से। लेकिन जहां तक दोस्तों हम इंफॉर्मेशन देते हैं, अपनी जानकारी रखते हैं, हम पेंशनर को मूर्ख नहीं बनने देते हैं। हमारे पास सारे जवाब होते हैं जिसके बेस पर ना ही रिकॉर्ड ना ही PAOR आपको मूर्ख बना सकता है। या तो हमें जवाब दीजिए सही तरीके से या फिर पेंशनर का काम करिए। तो दोस्तों ये कुछ जानकारियां थी जो मैंने आपको समझाई। I hope सारी जानकारी आप अच्छे से समझ होंगे। आपको और कुछ पूछना हो तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। वीडियो आपको अच्छा लगता है वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिसका नाम है Rakshit Khanna. Thank you so much.